हमें जब वुंड, जैसे कि अभी सौरभ बता रहे थे कि वुंड को ड्राई नहीं रखना है। जैसे इनका वुंड अभी ड्राई था जब हमने खोला, ड्राई नहीं रखना है, उसको थोड़ा सा मॉइस्ट ही रखना होता है, ठीक है। अब मैं बताऊंगी कि ये बहुत बड़ा नहीं है, छोटा सा है, लेकिन फिर भी मैं बता दूंगी इसको क्लीन किस तरीके से करना होगा। अगर बड़ा वुंड भी होगा उसको किस तरीके से क्लीन करना होगा। जब भी हमें किसी चीज़ को स्टराइल मतलब करना होता है या साफ़ करना होता है तो हमें ध्यान रखना होता है कि कम गंदी जगह से ज़्यादा गंदी जगह की तरफ हम जाएंगे। क्यों? अगर हम ज़्यादा गंदी जगह वाली जगह से कम वाली जगह में आते हैं, समझते हैं, less contaminated area to more contaminated area हमें जाना होता है। अगर हम ज़्यादा कंटेमिनेटेड एरिया की तरफ से इधर की तरफ आते हैं तो वहाँ से सारे कीटाणु अपने साथ लेके बीच में वुंड की तरफ आ रहे हैं, समझ रहे हैं? तो हमें क्या करना है, less contaminated area to more contaminated area जाना है, ताकि बीच के जितने कीटाणु हैं वो सारे निकलते निकलते बाहर चले जाएं और फिर वहां से पूरे के पूरे क्लीन हो जाएं, ठीक है। सबसे पहले हमें वुंड के आसपास की जगह को साफ करना है, एक सर्कुलेटेड मोशन में करना होगा। सिर्फ एक बार हमने ऐसे फेरा, उसको फेंक दिया, दूसरा गॉज लिया, एक बार ऐसे क्लीन किया, उसको फेंक दिया, ठीक। उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया, बीच का एरिया हमें साफ करना है। यहाँ से ऐसे करते हुए एक राउंड मारा और निकाल दिया। ये नहीं कि उसी गंदे वाले को जगह जगह फिर दोबारा ऐसे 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 करते रहे, नहीं, एक बार ऐसे सर्कुलेटिंग मोशन में किया और उसको फेंक दिया, ठीक। माइक्रोपोर है। इसी तरीके से इधर वाले को, आसपास की जगह को पूरा पहले साफ करेंगे, उसके बाद
सलाइन दे देना माइक्रो।
रिकॉर्ड। उसके बाद बीच में से एक ही मोशन में हमें ऐसे क्लीन करना है और निकाल देना है, ठीक है। फिर उसके बाद हम सलाइन से पहले साफ किया, उसके बाद हमें थोड़ा सा बीटाडीन सॉक करेंगे। बीटाडीन हमने सॉक किया, हमें कम्प्लीटली उसको पूरा गीला करके नहीं रखना है, ठीक है, सिर्फ हल्का सा सॉक करना है और उसको टाइटली स्क्वीज कर देना है, ठीक है। ताकि क्यों? क्योंकि हमें थोड़ा सा इसके अंदर सिर्फ क्लीनिंग के लिए चाहिए, that's it, ठीक है। ऐसा नहीं कि गीला सॉक करके और उस पर चिपका दिया और वो पूरा दिन ऐसे ही चिपका रहा, ऐसा नहीं करना है।